Assalamualaikum viewers, my name is Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City. This video is about Overseas Central Sector G और सेक्टर जी में जो प्लॉट्स हैं साइज़ हैं उनके वो हैं पैंतीस बाई पैंसठ। अगर हम मरलों में बात करें दस मरला और स्क्वायर यार्ड में अगर बात करें तो टू हंड्रेड फिफ्टी स्क्वायर यार्ड के प्लॉट्स हैं सेक्टर जी में। सेक्टर जी की लोकेशन के लिहाज से एक अहम बात जो है वो ये है कि सेक्टर जी एक वाहिद ब्लॉक है जहाँ से आपको डायरेक्ट एक्सेस मिलती है विदाउट कमर्शियल इंटरफेरेंस। आप सेक्टर जी में एंटर हो सकते हैं। ये इसका पॉजिटिव बात है, इसका प्रो है कि जो 400 फीट का रोड है उससे डायरेक्ट एक्सेस किसी और ब्लॉक को मौजूद नहीं है। हर एक ब्लॉक के सामने कमर्शियल है, यानी आठ आठ मरला कमर्शियल ही सही लेकिन कमर्शियल है। इस ब्लॉक के सामने भी आठ मरला कमर्शियल है एक स्पेसिफिक पार्ट पे, लेकिन वैसे आप चार सौ फुट रोड से डायरेक्टली रेजिडेंशियल प्लॉट को एक्सेस ले सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है सेक्टर जी के हवाले से। दूसरी सेक्टर जी के हवाले से इंपॉर्टेंट बात यह है कि सेक्टर जी की जो लैंड है वो हंड्रेड परसेंट प्रोक्योर्ड है और उस लैंड पे अभी कुछ पार्ट ऑफ ब्राउनिंग का काम हुआ है। अब सेक्टर जी के हवाले से एक जो कॉन है, जो इसमें एक कह लें कि इसमें नेगेटिव बात है, वो ये है कि सेक्टर जी का कुछ पार्ट जो है वो डिप्रेशन में है, तकरीबन पंद्रह से बीस फुट की डिप्रेशन पे है, तो उस पार्ट पे फिलिंग होगी होगी, यानी कि उसको फिलिंग के बगैर उसका जो है वो गुजारा नहीं है। तो उस पार्ट को फिलिंग किए बगैर सोसाइटी जो है उसको ग्राउंड लेवल तक नहीं ला सकती, क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पर शेयर डिप्रेशन मौजूद है। ये चार सौ फीट रोड के साथ कुछ पार्ट पर आता है, वो वीडियो में आगे जाकर एक्सप्लेन कर दूँगा। तो ये ओवरऑल स्टेटस है सेक्टर जी का। और सेक्टर जी की डेवलपमेंट के हवाले से अगर बात करेंगे ओवरऑल डेवलपमेंट क्या स्टेटस सेक्टर जी में, तो सेक्टर जी में इस वक्त सिर्फ ब्राउनिंग का काम हुआ है और ज़्यादा फोकस जो है स्मार्ट सिटी का वो है चार सौ फीट रोड पर, और चार सौ फीट रोड के साथ जो सीवरेज लाइन डलनी है, जो आप स्क्रीन पे भी देख भी सकते हो कुछ लेफ्ट साइड पे, तो यहाँ पे सीवरेज की पाइप जो है वो काफ़ी तेज़ी से डाले जा रहे हैं। उसके अलावा जो कॉम्पैक्शन है, उसके अलावा जो रोड का प्रॉपर सेट सेट करना होता है उस पर ज़्यादा काम हो रहा है। Before going into the detail, सबसे पहले देखते हैं मैप पे, मास्टर प्लान पे कि सेक्टर जी के अंदर ओवरऑल जो चीज़ें हैं वो कैसी हैं, और उसके बाद मैं आगे जाकर वीडियो में बाकी डिटेल एक्सप्लेन करता हूँ। इस वक्त हम स्क्रीन में कैपिटल स्मार्ट सिटी का जो मास्टर प्लान है वो देख सकते हैं, और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो है वो इस सेक्टर के हवाले से, सेक्टर जी के हवाले से। और सेक्टर जी की मैंने जैसे वीडियो के स्टार्ट में बात की, एक वाहिद ब्लॉक है जिसकी आपको चार सौ फीट रोड से डायरेक्ट एक्सेस मिलती है। चार सौ फीट रोड पे बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, लेकिन डायरेक्ट एक्सेस जो जिस ब्लॉक को होती है विदाउट एनी कमर्शियल इंटरफेरेंस, उसकी एक अपनी ही प्रोमिनेंसी होती है। ये लेटर स्टेज पे जिन मेंबर्स के पास यहाँ पे प्लॉट्स हैं, जब वो इसको सेल करेंगे तो वो तब इसका बेनिफिट रियलाइज़ करेंगे। बिफोर the time being इसमें ऐसा वो उनको कोई बेनिफिट रियलाइज़ नहीं होगा। लेकिन जब ये प्रॉपरली चार सौ feet road at least carpeting यहाँ तक भी हो जाती है अगर, उसके बाद सेल करते हैं तो उसके बाद यहाँ पे इसकी प्रोमिनेंसी का आप लोगों का अंदाज़ा होगा कि आपके पास कितना बड़ा एसेट है अगर आपके पास सेक्टर जी के अंदर दस मरला का प्लॉट ऑलरेडी है। अगर हम बात करें जी इसमें जो मैं डायरेक्ट एक्सेस का बार बार जिक्र कर रहा हूँ वो क्या रीज़न है। अब ये डॉक्टर एनक्लेव है, फॉर एग्जांपल डॉक्टर एनक्लेव में जब आप एंटर होंगे चार सौ फीट रोड से तो आपके पास पहले चार आठ मरला के कमर्शियल आते हैं, तो कमर्शियल ग्राउंड प्लस फाइव की अगर बिल्डिंग हो तो आपने बिल्कुल एक यहाँ से आपको छोटा सा रास्ता मिलेगा, जैसे ये रास्ता है रोड स्ट्रीट सिक्स से आता है, आप यहीं से एंटर हो सकते हैं।
अगर हम बात करें आगे एफ ब्लॉक की, तो एफ ब्लॉक के अंदर भी आपके पास एंटर होने का 400 फीट रोड से दो रास्ते हैं। एक ये रास्ता है जो बल्कि डॉक्टर एनक्लेव में जाता है और ये वाला रास्ता है जो आपको सेक्टर एफ के अंदर एंट्रेंस यहाँ से मिलती है। अगर हम बात करें आगे जाके जी सेक्टर ई की, तो सेक्टर ई के अंदर भी सेम ये तीन रास्ते हैं। एक ये रास्ता जाता है, फिर एक ये रास्ता है और एक ये रास्ता है और एक ये रास्ता है। अब और ये ये रास्ता भी बनता है। इन चारों में अगर बात करें तो चारों के सामने आपके पास ये येलो बॉक्सेस में जो आपको प्लॉट नज़र आ रहे हैं, ये आठ मरला और ये चार मरला कमर्शियल्स ये आते हैं। On the other side sector C में सेम वही सब चीज़ें हैं, आठ मरला कमर्शियल्स और चार मरला कमर्शियल्स। सेक्टर जी के हवाले से प्रोमिनेंट बात ये, ये तीन स्ट्रीट जैसे हैं वन टू थ्री फोर, ये जो चार रास्ते आपको नज़र आ रहे हैं, एक साइड से एक सौ साठ फुट का रोड भी है, आपको यहाँ से भी एक्सेस मिलेगी। पांच रास्ते, ये जो पांच रास्ते स्पेसिफिकली सेक्टर जी को कनेक्ट कर रहे हैं और ये कमर्शियल के साथ एक छोटा सा पार्क है, यहाँ से भी रास्ता है छः रास्ते और इस तरफ से नहीं है, सोसाइटी की तरफ रास्ता, यहाँ पे पार्क है। अगर यहाँ से भी रास्ता आता तो ये एक वाहिद ब्लॉक होता जिसको सिक्स एंट्रेंस पॉइंट होते और वो भी 400 फीट रोड और 180 फीट रोड से। तो ये commercial residential point of view से देखें इस प्रॉपर्टी की वर्थ तो ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाती है। ये प्रोमिनेंट बात इसलिए है कि 400 फीट रोड पे हमेशा हाई राइज कमर्शियल होते हैं, उसको आपको एक पॉइंट पे चार रास्ते at a side at a time मिल रहे हैं, बल्कि पांच रास्ते एट अ टाइम आपको एक जगह से मिल रहे हैं। तो उस ब्लॉक की ऑटोमेटिकली जो वैल्यू होगी लेटर स्टेज पे जाके प्लॉट्स की वैल्यू, उसकी डिमांड में बहुत इजाफा होता है क्योंकि कमर्शियल के इंटरफेरेंस नहीं है और हर लिहाज से ये प्रॉपर्टी जो है ज़्यादा बेस्ट बन जाती है। अब चार साइड्स की अगर बात करें, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ की, नॉर्थ साइड पर अगर बात करें तो यहाँ पे ग्रैंड जामिया मॉस्क है जिस पे ऑलरेडी लेवलिंग हुई हुई है और यहाँ पे मेरे ख्याल में बहुत जल्द ही कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो जाएगी। जो सोसाइटी की अपनी मेन ग्रैंड जामिया मॉस्क होगी उस पर यहाँ पे काम स्टार्ट होगा। उनके मलिक असलम साहब का जो साइड पर सबसे फेवरेट काम होता है करना, सबसे पहले वो मस्जिद बनवाना होता है। आप सेक्टर सी की मस्जिद देख लें, साइड पर जो सबसे पहला स्ट्रक्चर कंप्लीट हुआ था capital smart city की साइड पर, वो सेक्टर सी के अंदर ओवरसीज़ ईस्ट में मस्जिद की कंप्लीशन थी। उसके बाद जो दूसरा स्ट्रक्चर स्टार्ट हुआ था Executive Block में, हालांकि Executive Block की तब I think तीन स्ट्रीट से डेवलप हुई थी Executive Block बी की, यहाँ पे ब्लॉक, तो इसके अंदर भी सबसे पहले जो है वो मस्जिद का काम का आगाज़ ही किया गया था। ये आपको ये वाला जरिया मिल रहा है, ये आपको मस्जिद यहाँ पे एटलीस्ट साइड पे अगर आप विजिट करते हैं तो आपको यहाँ पे साइड पे मस्जिद पे कंस्ट्रक्शन होती हुई नज़र आएगी। तो ये ओवरऑल जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है, ये आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे मस्जिद बन रही है। ये इंपॉर्टेंट बात ये कि इस ब्लॉक में जो चार साइड्स में एक्सप्लेन कर रहा था पहले, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ की, तो मैं आपको वो एक्सप्लेन कर दूँ पहले। ये ओवरसीज सेंट्रल का मास्टर प्लान है, ये इसमें चार साइड आती हैं। नॉर्थ साइड पे इसके ग्रैंड जामिया मॉस्क है। ईस्ट साइड पे इसकी बात करें तो ये इसके रेजिडेंशियल अपार्टमेंट बिल्डिंग होगी। ये इस ब्लॉक के लिए थोड़ा सा कॉन है क्योंकि ये अपार्टमेंट बिल्डिंग मेरे ख्याल में ग्राउंड प्लस फाइव या ग्राउंड प्लस एट की होगी। तो ये जो कमर्शियल का यहाँ से इंटरफेरेंस है वो यहाँ से तो, तो नहीं होगी, लेकिन इस साइड से कमर्शियल नहीं रेजिडेंशियल इंटरफेरेंस होगी, लेकिन वो ऐसा इम्पैक्ट नहीं करती। लेकिन फिर भी एक मेरे मैं अपने नज़दीक मैं जो प्रॉपर्टीज़ पसंद करता हूँ उस लिहाज से मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है। नॉर्थ हो गया, ईस्ट साइड पे आपको ये बता दिया, साइड पे यहाँ पे एक छोटा सा डैम भी है, वाटर बॉडी भी है और उसके साथ यहाँ पे आपको एक पार्क भी मिलेगा, लेटेस्ट स्टेज पे इस पे भी काम होगा। तो ये एक अच्छी पॉइंट, अच्छी बात भी है इस साइड से। अगर हम बात करें इसके वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड इसके 400 फुट का रोड है और 400 फुट का रोड क्लियरली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक्सेस पॉइंट प्रोवाइड करता है इस ब्लॉक को from the main M two motorway. आप उतरते हैं तो आप डायरेक्टली इस ब्लॉक में बड़ा ईजिली एक्सेस ले सकते हैं। अब थर्ड इज़ कि इसमें देखते हैं साउथ साइड पे, तो साउथ साइड पे इसके फाइनेंशियल स्क्वायर आता है। ये एक भी एक पॉजिटिव बात है क्योंकि लेकिन इसका डायरेक्ट इंपैक्ट इसकी हाई राइज का इस तरफ नहीं आएगा क्योंकि इसमें कोई बिल्डिंग भी फेसिंग जी ब्लॉक नहीं है। तो ये चार साइड्स बनती है जी ब्लॉक की। अब एक जी ब्लॉक की और सी चीज़ मेजर करते हैं कि जी ब्लॉक का from distance from the main motorway. ये जी ब्लॉक आपके सामने मैप है, मैं इसमें ज़रा ड्रॉ करता हूँ पॉइंट। ये स्टार्टिंग पॉइंट होगा जी ब्लॉक का। तो अगर आपने लेट से मोटरवे पे एक्सेस लेनी है तो आपके पास दो ऑप्शन मौजूद है। पहला ऑप्शन है आप 400 फुट रोड से होते हुए 2.89 किलोमीटर का डिस्टेंस तय करते हुए डायरेक्टली M2 motorway पे एक्सेस ले लें और ये आपके पास ये ऑप्शन बनता है। ये इस तरह से डिस्टेंस कुछ आपकी लाइन ड्रॉ होती है अगर आप जी ब्लॉक से मेन M2 motorway को एक्सेस करना चाहते हैं तो। सेकंड is कि इसमें जो दूसरा पॉइंट बनता है एक्सेस का, ये 2.89 किलोमीटर का है और दूसरा एक्सेस का जो पॉइंट बनता है वो यूँ बनता है, आप सेक्टर जी की बजाय आप सेक्टर एफ के ऊपर से होते हुए 2.83 किलोमीटर में ईजिली एक्सेस ले सकते हैं। बीच में 180 फुट का रोड भी आता है, it doesn't matter, आप डायरेक्टली तीन किलोमीटर के अंदर अंदर यानी कि डोमेन ऑफ थ्री किलोमीटर आप एम टू मोटरवे पे एक्सेस ले सकते हैं, जो कि किसी ब्लॉक के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात होती है लोकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब आ जाते हैं जी इसकी लैंड पे। मैं मैप को ज़रा हटाता हूँ यहाँ से, बिल्कुल मैं पहले क्लियर करता हूँ सेक्टर जी का। ये आपका सेक्टर जी है। अब इस सेक्टर जी के लैंड की हम बात करें तो इस लैंड में आ, अभी इस वक्त गूगल अर्थ पर जो इमेजेस अपडेटेड हैं वो है सॉरी जुलाई 2021 की। अब इसमें मजीद अपडेट नहीं हुई इमेजेस, जब होंगी तो मैं आपको उस हवाले से भी इंशाल्लाह बता दूंगा। मई में अगर देखें तो ये साइट कुछ यूँ नज़र आती थी आपके सामने। उससे पहले जो प्रीवियसली यहाँ पे लास्ट ईयर जुलाई में ये आधी साइड जो थी प्रिक्योर्ड थी और आधी साइड प्रिक्योर्ड नहीं थी। आपको क्लियरली नज़र आ रहा है कि जुलाई 2020 में इस साइड पे हाफ एरिया ऐसा था जो मुकम्मल ग्रीनरी थी। और अगर आप अभी देखते हैं आज की डेट में मई 2022 में तो आपको ये सारा एरिया बिल्कुल क्लियर नजर आता है, सारे एरिया की ब्राउनिंग हुई नजर आती है। इवन दो गूगल अर्थ पर जो इमेजेस हैं वो जुलाई 2021 की अपडेटेड हैं। उसके बाद मई 2020 में तो ये वाला पार्ट भी एक्वायर नहीं था, यानी कि ओवरसीज सेंट्रल के सेक्टर जी का कुछ भी प्रिक्योर्ड नहीं था। उसके बाद थोड़ा सा पीछे चले जाएँ अप्रैल 2020 में सेम, ट्वेंटी नाइनटीन नवंबर सेम, तो यहाँ पे कोई भी लैंड प्रिक्योर्ड नहीं थी अर्ली स्टेजेस पे, यानी 2018 ऑनवर्ड्स यहाँ पे आ, कोई लैंड प्रोक्योरमेंट नहीं हुई थी। और लेटेस्ट स्टेज पे जाके अगर आज मैं अब मैं इमेजेस ट्वेंटी नाइनटीन से ट्वेंटी ट्वेंटी टू की तरफ मूव कर रहा हूँ तो आपको आइडिया होता जाएगा कि यहाँ पे कितनी है इस वक्त जो ब्राउनिंग आपको नज़र आएगी। तो ये रिसेंट डेज़ में प्रोक्योरमेंट हुई है और रिसेंट डेज़ में यहाँ पे डेवलपमेंट भी हुई है। अभी आज की डेट में अगर देखें तो आपको प्रॉपरली जो इमेजेस साइट की मिलती हैं वो कुछ इस तरह से दिखाई देती हैं। ये आज की आपकी साइट आज की डेट में ये 400 फीट रोड है और इसके साथ ही सेक्टर जी की लैंड है जिसको यहाँ पे मुकम्मल इसकी ब्राउनिंग आप देख भी सकते हैं तो हुई हुई है। अभी कुछ ग्रीन जो पैचेस आपको नज़र आ रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि लैंड ये वाली प्रोक्योर नहीं है, ये वाली लैंड जो मुकम्मल प्रोक्योर्ड है क्योंकि यहाँ पे साइड पे प्रॉपरली ब्राउनिंग हुई हुई है और ये ग्रीनरी आती रहती है क्योंकि पहले भी इसको ब्राउन किया था, फिर ये थोड़ा रफ छोड़ दिया इसको, फिर ग्रीन हो गया, सो फार एंड सो ऑन। लेकिन ये सारी लैंड जो सेक्टर जी की है हंड्रेड परसेंट प्रोक्योर्ड है, मैं ऐसा गारंटर हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे साइड पे इटसेल्फ यहाँ पे मशीनरी मूव करती देखी है। तो कोई बंदा अपनी ज़मीन पर किसी थर्ड पर्सन को वैसे गुजरने नहीं देता, तो यहाँ पे मशीनरी मूव करना तो बहुत बड़ी बात है। तो ये ओवरऑल जो है इसकी सेक्टर जी की लैंड के हवाले से डिटेल्स हैं। ये आज की डेट में मई 2022 में यहाँ पे ये डिटेल्स अवेलेबल हैं। Again back to real time footage और इस वक्त अपनी स्क्रीन पे जो 400 फीट रोड प्लस के साथ जो राइट साइड पर लैंड है सेक्टर जी की वो देख सकते हैं। इसके अलावा मुझे बहुत ज़्यादा कॉल्स और मैसेज आते हैं जो डिफरेंट सेक्टर्स हैं ओवरसीज सेंट्रल के, उसके हवाले से कि सेक्टर सी की वीडियो, सेक्टर डी की वीडियो। तो मैंने जितने सेक्टर से पहले हैं उनकी वीडियोस पोस्ट कर दी हैं जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और तमाम के तमाम वीडियोज़ जो मैंने जितना डिटेल से हो सकता था, because वो पहली वीडियो थी इस ओवरसीज़ सेंट्रल के हवाले से। इससे पहले मैंने कोई वीडियो ओवरसीज़ सेंट्रल की स्पेसिफिकली ब्लॉक वाइज नहीं बनाई थी, सेक्टर वाइज नहीं बनाई थी। तो पहली पहली वीडियो थी सेक्टर की, तो मैंने जितना डिटेल से एक्सप्लेन करने की एवरेज वीडियोस है वो है पंद्रह से बीस मिनट की है, तो आपको तमाम डिटेल्स उसमें मिल जाएंगी। अब ये जो वीडियोस हैं बेसिकली ये हम स्टार्टिंग पॉइंट या पैरामीटर रखेंगे कि जब अर्ली स्टेज पे यानी कि अप्रैल और मई 2022 में हमने फर्स्ट टाइम इसकी एरिया की फुटेज रिकॉर्ड की थी, तो तब यहाँ पे डेवलपमेंट का स्टेटस क्या था। और जब मैं साइट वाइज दोबारा ब्लॉक वाइज या सेक्टर वाइज वीडियो बनाऊँगा तो मैं पुरानी वीडियो से कंपेयर करके देखूँगा यार इसमें रिसेंट डेज़ में क्या चेंजेस आए हैं। तो ओवरऑल सेक्टर जो ओवरऑल ओवरसीज सेंट्रल है उसको कंपेयर करने का इससे अच्छा पैरामीटर हमारे पास नहीं हो सकता कि बैलेटिंग के बाद से लेकर अब तक हम सेक्टर वाइज प्रॉपरली एक कैटलॉग बना कर रख लें कि हाँ ओवरसीज़ सेंट्रल का ये कैटलॉग है और इसमें इतनी डेवलपमेंट रिसेंट डेज में हुई है। तो इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं तमाम जो बाकी ब्लॉक्स भी बचते हैं उनकी भी इस तरह मैं अब ये सीरीज़ ख़त्म करने के बाद मैं दोबारा फिर ओवरसीज़ प्राइम और ओवरसीज़ ईस्ट की पूरी सीरीज़ बना दूंगा, ताकि तमाम मेंबर्स की जिनकी वहाँ इन्वेस्टमेंट है। अब अगली सीरीज़ होगी ओवरसीज़ प्राइम के हवाले से होगी स्पेसिफिकली मैप पे, तो मैप पे मैं डिटेल एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा कि ओवरऑल जो डेवलपमेंट का स्टेटस है इस सेक्टर में ओवरसीज़ प्राइम में वो कहाँ स्टैंड करता है। Again back to sector G जो ओवरसीज सेंट्रल में फॉल करता है। सेक्टर जी की अच्छी बात यह कि इसमें सिर्फ दस मरला कटिंग्स हैं और कुछ कॉर्नर प्लॉट है जो बारह मरला के हैं। अभी इस ब्लॉक को अच्छी बात है कि 400 फीट रोड के साथ डायरेक्ट एक्सेस है, तो सोसाइटी की तरफ से इसको अर्ली स्टेज पे प्रायोरिटी पे डेवलप करना है सोसाइटी की मजबूरी है मैनेजमेंट की, क्योंकि जब 400 फीट का रोड बनेगा और 400 फीट के रोड के साथ आपको डायरेक्ट एक्सेस पॉइंट जो है वो सेक्टर जी का बनता भी है, तो यानी कि जो भी इंडिविजुअल ओवरसीज सेंट्रल का विजिट करेगा, एबीसी जिसने प्लॉट लिया हुआ है यहाँ पे ओवरसीज सेंट्रल में या इंटरेस्टेड है फ्यूचर में बाइंग में, तो जब वो विजिट करेंगे यहाँ पे तो उस वक्त यहाँ पे साइड पे उनको डेफिनेटली 400 फीट रोड से गुजरना होगा और 400 फीट रोड के राइट साइड या लेफ्ट साइड अगर आपको झाड़ियाँ और खड्डे नजर आएंगे तो डेफिनेटली एक बहुत बुरा इंपैक्ट जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि सोसाइटी प्रायोरिटी पे सेक्टर जी को डेवलप करेगी। इस वक्त अपनी स्क्रीन में सेक्टर जी की फुटेज नहीं देख रहे, ये मैं ड्रोन को वापस सेट करूँ तो मैं ओवरऑल 360 व्यू दिखा रहा हूँ। जो नेबरहुड्स की ब्लॉक्स बनते हैं या जहाँ पे ओवरऑल सराउंडिंग में इसके ब्लॉक बनते हैं सेक्टर जी के, तो उनकी एक फुटेज है। ओवरऑल डेवलपमेंट में सेक्टर जी जो है वो बाकियों से प्रोमिनेंसी ले जाएगा, क्योंकि सेक्टर जी जो है उसकी 400 फीट रोड से डायरेक्ट एक्सेस है। और जो भी इंडिविजुअल, यानी कि अगर आप इंटरचेंज से आते हैं फिर तो आपको डायरेक्टली वहाँ से गुजरना ही है, लेकिन जो भी इंडिविजुअल अगर चक्री रोड से आता है ओवरसीज़ प्राइम के रास्ते, ओवरसीज़ प्राइम के रास्ते फिर आके दोबारा वो ब्रिज क्रॉस करते हैं एग्जीक्यूटिव वाला, लेटर स्टेज जब वो ओपन हो जाएगा क्रॉस करते हैं तो डायरेक्टली आपकी जब आपने ओवरसीज़ सेंट्रल में एंटर होना है तो आपकी पहली नज़र सेक्टर जी भी पड़नी है, क्योंकि 180 फीट रोड पे आपको सेक्टर जी की डायरेक्ट विजिबिलिटी मिलती है। अगर आप आते हैं ओवरसीज़ ईस्ट वाली साइड से, गोल्फ कोर्स वाली साइड से, तो इन एनी केस आपको तब भी 400 फीट रोड से डायरेक्ट उसकी विजिबिलिटी मिलती है। तो मेरा ख्याल है कि सोसाइटी इसको प्रायोरिटी पे डेवलप करेगी, क्योंकि अभी तो बैलेटिंग हुए सिर्फ महीना डेढ़ हुआ है, तो with the passage of time जब जैसे टाइम गुजरेगा तो हम इस स्पीड को अच्छी तरह देख सकते हैं कि सोसाइटी इसको कहाँ पे लेके जाने का इरादा रखती है। लेकिन ओवरऑल डेवलपमेंट के लिहाज से देखा जाए जो बैलेटिंग के बाद से अब तक, तो मेरे ख्याल में ओवरसीज़ सेंट्रल में काफ़ी ज़्यादा खातिर ख्वाह डेवलपमेंट हुई है, क्योंकि जिस तरह का एरिया ये है उस एरिया के लिहाज से इस डेवलपमेंट को बहुत ज़्यादा मैसिव काउंट करना चाहिए, क्योंकि सारा एरिया जो कटिंग वाला है सिवाय चंद पार्ट्स के, जैसे मैंने सेक्टर जी में एक पार्ट का मैंने प्रोमिनेंटली मेंशन किया, और इस तरह डिफरेंट ब्लॉक्स के अंदर चंद पार्ट होंगे जो डिप्रेशन वाले होंगे, फिलिंग वाले होंगे, बाकी 90% जो पूरा ओवरसीज़ सेंट्रल है उसमें सिर्फ कटिंग के प्लॉट्स मौजूद हैं। So viewers this was it from today. अगर आपको capital smart city या Lahore Smart City में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।